पिछले लेक्चर के नीचे कमेंट आया कि आवाज़ जो है कमज़ोर है, आवाज़ जो है धीमी है, उसको थोड़ा रेज करिए। तो मैंने सोचा कि आवाज़ को इतना रेज करता हूं कि prelims के एग्जाम तक आपके दिमाग में, आपके सिर में जो है आवाज़ ये गूंजती रहे और आपके सारे क्वेश्चन जो है आराम से सॉल्व हो जाए। तो जोर से बोला जाएगा, आवाज़ बुलंद रखी जाएगी। बाकी आज की जो डेट है वो दस दस बीस बीस है, दस अक्टूबर दो हज़ार बीस है और हम लोग जो है वो चार सौ बीस हैं। क्यों? क्योंकि लोग पूछ रहे हैं कि ये सोर्सेज कहाँ से हैं इसके, तो indianexpress, thehindu, PIB वगैरह से तो लिया ही है और बाकी सारे जितने वेबसाइट है ना, सारे में जो हेडलाइन डाली है वो सारे टॉपिक उठा लिए हैं, पीछे अपना कंटेंट बना लिया है। तो रसोड़े में कौन था? रसोड़े में कंटेंट मेकर था। चलिए नॉर्मल हो जाते हैं, वरना कई लोगों को ऑफेंसिव हो जाएगा कि ऐसे कौन पढ़ता है। मैं तो कहूँगा तो मत पढ़ो। पहली जो चीज़ न्यूज़ में आई है वो न्यू डेवलपमेंट बैंक है। न्यू डेवलपमेंट बैंक क्या है? जो ब्रिक्स है, Brazil, Russia, India, China, South Africa, जो ब्रिक्स है, हालांकि उसमें ब्रिक पहले था, बाद में साउथ अफ्रीका आ गया तो ब्रिक्स हो गया। तो ब्रिक्स का जो बैंक है उसी को न्यू डेवलपमेंट बैंक बोलते हैं। जब ब्रिक्स की छठी मीटिंग हो रही थी, सिक्स्थ मीटिंग हो रही थी, अब अगर आप insights की वेबसाइट पे जाएंगे आज की न्यूज़ तो वहाँ फिफ्थ लिखा हुआ, तो नो वो गलत है, ये हमारा वाला सही है। जब सिक्स्थ ब्रिक्स मीटिंग हो रही थी, और इस पर UPSC में क्वेश्चन भी आया था क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट था ये मीटिंग, तो वो क्वेश्चन आया था दो हज़ार पंद्रह के करंट अफेयर वाले सेक्शन में UPSC में, या दो हज़ार चौदह के एग्जाम में, नहीं पंद्रह में आया था। पंद्रह में ये आया था कि फोर्टलेजा डिक्लेरेशन किस चीज़ से रिलेटेड है। तो सिक्स्थ ब्रिक्स समिट जो है वो ब्राज़ील में हो रहा था। ब्राज़ील के जिस जगह में हो रहा था वही था फोर्टलेजा, और बहुत सिंपल क्वेश्चन आया था कि Fortaleza declaration is related to what, तो ब्रिक्स के मीटिंग से रिलेटेड था। वहीं पे दो हज़ार चौदह में इस्टेब्लिश किया गया था न्यू डेवलपमेंट बैंक। बाद में धीरे धीरे उसमें डेवलपमेंट हुई, क्या करना है नहीं करना है सब कुछ किया गया। न्यू डेवलपमेंट बैंक फॉर्मरली इसको हम लोग बोलते थे BRICS development bank. Multilateral development bank है, इसमें जो सारे ब्रिक्स के नेशंस हैं वो हैं Brazil, Russia, India, China, South Africa. ये करती क्या है, देखिए पब्लिक हो या प्राइवेट प्रोजेक्ट हो, जो लोन वगैरह देती है, गारंटी देती है, इक्विटी के पार्टिसिपेशन, बहुत कुछ फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है उसके वो आपके जानने की जरूरत नहीं है, ताकि हर कंट्री का जो है डेवलपमेंट हो सके। तो ये बड़ा बैंक है तो इंटरनेशनल कई ऑर्गेनाइजेशन और फाइनेंशियल एंटिटीज़ के साथ कोलैबोरेट भी करेगी, कॉपरेट भी करेगी, टेक्निकल असिस्टेंट भी, असिस्टेंस भी देती है प्रोजेक्ट्स को, जो भी प्रोजेक्ट को ये फंडिंग देगी तो कई उसमें से प्रोजेक्ट जो इसके द्वारा सपोर्टेड है उसको टेक्निकल असिस्टेंस भी देगी ताकि प्रोजेक्ट सक्सेसफुल हो सक-, हो सके। अब यहाँ पे कई लोग क्या करते हैं मिस्टेक कि इसका हेडक्वार्टर लोग चाइना में जानते हैं, लेकिन न्यू डेवलपमेंट बैंक सुनेंगे तो वो बोलेंगे नहीं तो चाइना में तो बीजिंग में होगा। नहीं, इसका हेडक्वार्टर वो जो पोर्ट है चाइना का शंघाई, शंघाई में लोकेटेड है हेडक्वार्टर, याद रखिएगा शंघाई में लोकेटेड है। तो लोग कंफ्यूज क्यों होते हैं? क्योंकि बीजिंग में भी एक बहुत बड़े बैंक का हेडक्वार्टर लोकेटेड है, याद रखिएगा इसका हेडक्वार्टर शंघाई में लोकेटेड है। अब कैसे याद रखेंगे? न्यू डेवलपमेंट बैंक नया बैंक बना है, रिसेंटली बना है, तो बीजिंग में जगह भर गई पुराने बैंक की एक किसी की, मैं बताऊंगा कौन सा बैंक है जहां पे बीजिंग में हेडक्वार्टर बन गया। तो अब नया हेडक्वार्टर नए जगह में बनना चाहिए क्योंकि ये न्यू डेवलपमेंट बैंक है, तो हमने सोचा कि चलो बीजिंग में नहीं शंघाई में बना देते हैं। इसके बाद अब आप नहीं भूलिएगा।
एक डिफरेंस है वर्ल्ड बैंक और न्यू डेवलपमेंट बैंक में। वर्ल्ड बैंक में जो होता है वोटिंग के जो अपने आपका वोटिंग का जो क्राइटेरिया होता है कि किस कंट्री के पास कितना वोट होगा, वो उतना वोट होगा जितना वो कैपिटल शेयर वहाँ पे डालता है। हर कंट्री अपना अपना डोनेशन डालता है उस बैंक में, वर्ल्ड बैंक में। तो जो कंट्री ज़्यादा डोनेट करेगी उसको ज़्यादा वोटिंग राइट्स मिलते हैं। लेकिन न्यू डेवलपमेंट बैंक में ऐसा नहीं है, ये सारे कंट्री ने अपने बीच में इक्वालिटी मेंटेन की हुई है, one vote one country simply. साथ ही साथ वीटो पावर है क्या? ना, none of the countries will have veto power. समझ गए? ये है न्यू डेवलपमेंट बैंक की खासियत। ये न्यूज़ में इसलिए है, वो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं था। न्यू डेवलपमेंट बैंक ने इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट अप्रूव किए हैं इंडिया में 741 मिलियन के, कोई नहीं पूछ रहा दुनिया में। ब्रिक्स को थोड़ा सा एक बार मैप पे देख लीजिए कौन कौन से कंट्री हैं, थोड़ा दिमाग में होना चाहिए, सबको पता है। हालांकि ये ब्राजील का मैप है, आजकल पूछ रहे हैं ना कि कौन से कोस्ट में, कौन से सी में कौन सी नदी जाती जाती है, तो ये ब्राजील हो गया। आर से कहाँ? रशिया, ये पूरा रशिया हो गया। इंडिया तो क्या बोलूँ मैं, खैर चाइना और साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका नीचे है यहाँ पे, याद रख लीजिएगा। कोप ऑफ होता है ना, गुड होप, यहाँ पे लोकेटेड है। Cape of Good Hope, sorry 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 sorry, Cape of Good Hope. देखिए इक्वालिटी कैसे मेंटेन की है countries by share holding at the New Development Bank. ये देखिए Brazil, Russia, India, China, South Africa. Okay, देखिए सारे का नंबर ऑफ शेयर्स बराबर दिख रहा है आपको, है ना, बराबर दिख रहा है। Share holding percentage of total भी बराबर हो जाएगा, वोटिंग राइट्स भी बराबर हो जाएंगे, ऑथोराइज कैपिटल भी दिख रहा है, सबके बराबर हैं। तो ये होता है तरीका इक्वालिटी मेंटेन करने का, जो हमने ब्रिक्स में मेंटेन किया है भाई। थोड़ा तो ब्रिक्स का भी बैकग्राउंड देख लिया जाए ना। 2009 से लेके आज तक ब्रिक्स के जो नेशंस हैं एनुअली हर साल मीट करते हैं, इतना याद रखिएगा। जो एलेवेंथ ब्रिक्स समिट था वो रिसेंट था, ब्रिक्स का समिट एलेवेंथ वाला, उसको भी ब्राजील ने होस्ट किया था। ये कब हुआ था? 13 से 14 नवंबर 2019 में हुआ था। पहले तो ब्रिक था, लेकिन साउथ अफ्रीका कब आया? 2010 में आया था। मतलब कि 2009 से ही एनुअली मीटिंग हो रही थी। साउथ अफ्रीका 2010 में आया था। फिर फोर्ट लेजर डिक्लेरेशन 2014 में, वहीं से न्यू डेवलपमेंट बैंक भी बना था। इन ब्रिक्स के नेशन को देखो तो 27% of the world land surface और 41% of the world population यहाँ पे है। अच्छा, और एक खास बात, ये सारे जो ब्रिक्स के नेशन है वो जी ट्वेंटी का भी पार्ट है। अब देख लीजिए, याद रखने का अलग अलग तरीका होता है। ब्राज़ील है क्या? बिल्कुल है। देखिए ब्राज़ील ये जी ट्वेंटी का पार्ट है। रशिया है क्या? बिल्कुल है, रशिया है। इंडिया तो है ही। चाइना है क्या? ऑब्वियसली, वेरी ऑब्वियसली चाइना भी है। साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका भी है। तो जी ट्वेंटी में ब्रिक्स के सारे नेशन हैं। ये छः आपके जो पांच हो गए, ये सारे ब्रिक्स के पार्ट भी, ये जी ट्वेंटी के भी पार्ट हैं। बाकी और कौन से कौन कौन से कंट्री हैं जी ट्वेंटी में देख लीजिए, इस बार UPSC ने पूछा है। देखिए नॉर्थ अमेरिका में कनाडा है और उसके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स तो हैं ही।
मेक्सिको भी है। तो नॉर्थ अमेरिका की तीनों कंट्री हो गई, मैक्सिको, कनाडा, यूनाइटेड स्टेट्स। अब थोड़ा मिडिल ईस्ट चले आइए, मिडिल ईस्ट के एरिया में, ईस्ट एशिया के साइड में या थोड़ा यूरोपियन के साइड में, सऊदी अरबिया और टर्की दोनों जी ट्वेंटी का पार्ट हैं। ऑस्ट्रेलिया वाले साइड में बस ऑस्ट्रेलिया है, देखिए न्यूजीलैंड नहीं है, ध्यान रखिएगा न्यूजीलैंड नहीं है। साउथ अमेरिका में कौन है? साउथ अमेरिका में देखिए एक तो ब्राज़ील भी हो गया साउथ अमेरिका में, साथ ही साथ अर्जेंटीना भी है। यूरोप से कौन आ रहा है? देखिए यूनाइटेड किंगडम तो रहेगा, जर्मनी रहेगा, ये दोनों तो बिगेस्ट कंट्रीज, मतलब काफ़ी डेवलप्ड इकोनॉमीज, फ्रांस भी है, इटली भी है, ये चारों कंट्री हो गए। बाकी एशिया से, ईस्ट एशिया के साइड से कौन से कंट्रीज हैं देखिए, जापान और साउथ कोरिया, कोरिया दोनों हैं, साथ ही साथ इंडोनेशिया। यहीं पे आपने यूपी, आपको यूपीएससी ने कंफ्यूज किया था, यूपीएससी ने मलेशिया डाला था, नहीं इंडोनेशिया है, मलेशिया नहीं है। तो आपको प्रोबेबली अब ये याद रहेगा जी ट्वेंटी। अब यहाँ पे नाइनटीन है तो आपको लग रहा हो कि बीसवां कौन सा है, यूरोपियन यूनियन, ठीक है, ऐसे करके जी ट्वेंटी बनाया। चलिए हिस्ट्री देखते हैं अपने ब्रिक की। एस तो बाद में आया, लेकिन ब्रिक की क्या हिस्ट्री है। माना जाता है कि ये जो टर्म है बी आर आई सी ब्रिक, ये 2001 में एक डिस्कशन चल रहा था, तो आपके जो गोल्डमैन सैक्स जो कंपनी है, एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, बिजनेस वगैरह देखती है, उसके चेयरमैन ने दिया था ये टर्म प्रोबेबली, लेकिन बहुत कॉन्सेंसस नहीं है। तो कई आर्टिकल वगैरह में लिखा होगा लोगों ने कि ब्रिक इकॉनमी जो है, इमर्जिंग इकॉनमीज है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बिजनेस है, इनको साथ मिलने की ज़रूरत है। बाद में कुछ पब्लिकेशन वगैरह भी किया गया, वहाँ पे भी नाम आया। तो फिर क्या होता है, जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं ये ब्रिक के, है ना, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया और चाइना के, वो न्यूयॉर्क सिटी में मिलते हैं सितंबर 2006 में। वहाँ पे जब यूएन असेंबली का जनरल, यूएन होती है ना अंगा, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, वहाँ पे डिबेट वगैरह चल रहा था, तो वो मिलते हैं 2006 में यूएस में। उसके बाद क्या होता है, वहीं से बातचीत चलती है हाई लेवल मीटिंग की, और फुल स्केल डिप्लोमेटिक मीटिंग होने लगते हैं। ये होते हैं आपके रशिया में, देखिए रशिया में होते हैं ना, जून 2009 में। तो वहीं से बात आएगी फर्स्ट ब्रिक्स समिट की, first high scale high level development हो गई। The BRICS grouping first formal summit जो है वो आपके रशिया में हुआ था 2009 में। जगह का नाम था येकातेरिनबर्ग, येकाते, येकातेरिनबर्ग, रशिया में 2009 में। उसके बाद लगातार जो है मीटिंग्स हुई जा रही हैं। आप एक चीज़ पे गौर कर रहे हैं, ब्रिक्स की मीटिंग को देखिए। चलिए 2009 में तो ब्रिक की मीटिंग कहाँ पे हुई थी? रशिया में हुई थी, ब्रिक्स में रशिया में हुई थी। उसके बाद देखिए 2010 में ब्राज़ील में हुई, फिर चाइना में हुई, ठीक है, फिर देखिए इंडिया में हुई, है ना। उसके बाद देखिए आप थोड़ा कि उसके बाद फिफ्थ वाली जो ब्रिक्स की समिट हुई थी 2013 में, ये साउथ अफ्रीका में हुई। उसके बाद आप देख रहे हैं अल्फाबेटिकल जैसा लग रहा, ब्राज़ील 2014, उसके बाद B R Russia 2015, I India 2016, फिर सी चाइना 2017, देख रहे हैं ना, B R I C S South Africa 2018, फिर 2019 देखिए फिर से ब्राज़ील आ गया, उसके बाद देखिए उसके बाद रशिया आ गया, और उसके बाद भी देखिएगा नेक्स्ट वाले में, तो उसके बाद रशिया के बाद क्या आना चाहिए बताइए, इंडिया। तो इंडिया में होगा ये थर्टीन्थ वाला। अभी जो हुआ है नवंबर 2019 में वो था एलेवेंथ वाला, और इंडिया में होगा थर्टीन्थ वाला, वो तो टू बी अनाउंस कहाँ होगा किसी को नहीं पता है, कब होगा वो 2021 में होगा। What about 2020?
2020 में एक्चुअली जुलाई में कराया जाना था, लेकिन पोस्टपोन कर दिया गया कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण। अब बोल रहे हैं कि 17 नवंबर 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंस से कराया जाएगा। होस्ट तो रसिया करेगा सेंट पीटर्सबर्ग से, तो व्लादिमीर पुतिन जो है वो होस्ट करेंगे, लेकिन ये जो है कराया जाएगा आपके ऑनलाइन रशिया से। ये ज्वाइंट समिट होगा, इसके साथ एससीओ की भी मीटिंग होगी, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन और ब्रिक्स की भी समिट होगी। अच्छा, एक सॉरी, insights पे उन्होंने ये बोला है कि ब्रिक्स की जो संरचना के लिए इस्टेब्लिश करने का अग्रीमेंट जो हुआ था वो हुआ था फिफ्थ वाले में, लेकिन जब फाइनली इस्टेब्लिश किया गया था वो किया गया था सिक्स्थ वाले में, तो सॉरी उसके लिए माफ़ी करिएगा insights जी। ये न्यू डेवलपमेंट बैंक को यूनाइटेड नेशंस में ऑब्जर्वर का भी स्टेटस है। मैंने आपको बोला था कि ये ब्रिक्स की तो बात ठीक है, लेकिन एक और बैंक है चाइना में जिसका हेडक्वार्टर बहुत बड़ा बैंक है, वो बीजिंग में है। तो वो कौन सा बैंक है? वो बैंक है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक। इसमें बहुत सारे मेंबर्स हैं, करेंटली इसमें 103 मेंबर्स हैं और 21 प्रॉस्पेक्टिव मेंबर्स भी हैं जो उसमें आ जाएंगे। अच्छा, bank started operation after the agreement entered into force on 2015। तो मैंने शायद थोड़ी सी यहाँ पे मिस्टेक कर दी है, उसको सुधार लीजिएगा। इसके लिए agreement Asian infrastructure investment bank मतलब ए आई आई बी के लिए जो अग्रीमेंट आई थी वो फाइनली 2015 में आई थी, और जो ब्रिक्स वाला था वो 2014 में बन गया था। तो थोड़ा सॉरी, निमोनिक जो है आपका उल्टा पड़ गया, तो उल्टा पड़ गया तो उल्टे में याद रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे याद रखिए ना, बीजिंग जो है कैपिटल है, तो अब वहाँ पे 103 मेंबर वाले बैंक का बनेगा हेडक्वार्टर, और ब्रिक्स तो चलिए छोटा है ग्रुप, तो उसके लिए आप शंघाई में बना दीजिए। इसका हेडक्वार्टर चाइना में बीजिंग में इसलिए बनाया गया क्योंकि चाइना ने ही इसको प्रपोज किया था। Bank was propose by China in 2013 and the initiative was launched at a ceremony in Beijing in October 2014। कहते हैं कि इसका इतना ज़्यादा पोटेंशियल है कि वो वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ का भी राइवल बन सकता है। अच्छा, इसके मेंबर कौन-कौन से हैं? ये जो आप देख रहे हैं ये मेंबर्स हैं, रीजनल मेंबर्स हैं, ठीक है, ग्रीन वाले। तो इंडिया देखिए रीजनल मेंबर है आपका। सारे ये जो ग्रीन वाली कंट्रीज देख रहे हैं ये सारे इसके रीजनल मेंबर हैं। नॉन रीजनल मेंबर हैं क्या? वेरी मच। देखिए यहाँ पे आपका कनाडा देखिए, नॉन रीजनल मेंबर बन के रखा है कनाडा, है ना। इसके अलावा और देखिए ब्लू वाले कई सारे कंट्रीज हैं, ये सारे नॉन रीजनल मेंबर्स हैं इसके। आपके देखिए ना, साउथ अमेरिका में भी कंट्रीज हैं, अफ्रीका में भी हैं, यूरोप में भी हैं, हर जगह हैं। ये वाला जो आप देख रहे हैं कलर, पता नहीं इसको कौन सा कलर बोलते हैं, हम लड़के तो कलर ब्लाइंड होते हैं, किसी लड़की से पूछ लीजिएगा। ये मेरे हिसाब से बैजंती है, है ना, बैजंती माला कलर जो आप देख रहे हैं ये प्रॉस्पेक्टिव मेंबर्स हैं, नॉन रीजनल, ठीक है। और प्रॉस्पेक्टिव मेंबर्स हल्का जो सूखा पंखी देख रहे हैं <laughs> तो पैरेट कलर जो देख रहे हैं वो प्रॉस्पेक्टिव मेंबर्स रीजनल वाले हैं। तो ये जैसे ये हो गया रीजनल वाले हो गए, बुरुंडी है ना, ऐसा ही कोई कंट्री है ना इधर, चलिए बुरुंडी नहीं है वहाँ पे, किसी को बोलिएगा मत। तो ये सारे जो हैं आपके इसके प्रॉस्पेक्टिव मेंबर्स हैं। बाकी जो डार्क कलर में देख रहे हैं वो इसके मेंबर्स हैं, ग्रीन वाले रीजनल मेंबर्स और ब्लू वाले non regional members. What about US? बहुत पहले यूएस ने कह दिया था, बहुत पहले कि हम एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक को ज्वाइन नहीं करेंगे। यूएस ने 2015 में ही बोल दिया था, वहाँ के लोगों ने बोला कि हमें नहीं ज्वाइन करना है, चाइना का बैंक है। चाइना का बैंक तो नहीं हुआ, लेकिन चाइना का इनिशिएटिव तो जरूर हुआ। वोटिंग पावर इक्वल है क्या? बिल्कुल नहीं। ये रहा चाइना, चाइना की वोटिंग पावर देखिए, दिख रहा है आपको 3 लाख के आसपास। किसी और कंट्री का आपको इतना दिख रहा है? नहीं। यहाँ पे आपको 39,000 ऑस्ट्रेलिया का दिखेगा अच्छा खासा शेयर, लेकिन 3 लाख के सामने कुछ नहीं है। What about India? India की देखिए 85,000 है ना। ये जो बड़ा सा नंबर दिख रहा है 47,000, ये जर्मनी है। ये thehindu मेरा खुलेगा नहीं वहाँ पे न्यूज़ आर्टिकल, <laughs> इसलिए मैं जो गूगल सर्च से बता रहा हूँ। देखिए India which was among the A I I B 57 founding member में इंडिया था 2016 में। देखिए पहले अग्रीमेंट वगैरह हो गया था, लेकिन फाइनली जो है बिजनेस के लिए खुला हुआ 2016 में है ना। सेकंड लार्जेस्ट शेयर होल्डिंग जैसे मैंने आपको दिखाया है इंडिया का वहाँ पे है 7.62% वोटिंग है आफ्टर चाइना, चाइना का 26% है, ठीक है। ये thehindu का न्यूज़ है, खोलूंगा तो आर्टिकल खुल नहीं रहा मेरा क्योंकि सब्सक्रिप्शन नहीं है। अब मेरे पास क्रेडिट कार्ड नहीं है यार, क्रेडिट कार्ड कहाँ से लाऊं? क्रेडिट कार्ड कोई दे दो तो मैं सब्सक्राइब भी कर लूँ इसको। एनीवे नेक्स्ट न्यूज़, जब अच्छे अच्छे कंट्री की बात हो गई, न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात हो गई, चाइना वाले के ए आई आई बी की बात हो गई, तो हम एक बड़े प्यारे से बैंक को क्यों छोड़ दें? एशियन डेवलपमेंट बैंक भी पढ़ लेते हैं जब एशिया की ही बात हो रही है। ये भी देखिए, ये एक रीजनल डेवलपमेंट बैंक है, इसको इस्टेब्लिश काफ़ी पहले 1966 में ही कर दिया गया था और इसका हेडक्वार्टर बड़ा मज़ेदार फिलीपींस में है, मनीला में, फिलीपींस में है। इसने इंडिया को बहुत मदद दी है, बहुत मदद दी है इंडिया को। करेंटली इसके शुरुआत में 31 मेंबर्स थे इस्टेब्लिशमेंट के टाइम पे, अभी इसके 68 मेंबर्स हैं। वर्ल्ड बैंक की तरह इसको भी मॉडल किया गया है, उसी तरह का वेटेड वोटिंग सिस्टम है। वोट्स जो हैं कैपिटल के सब्सक्रिप्शन के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूटेड है, आपने कितना वहाँ पे पैसा डाला उसी हिसाब से आपको वोटिंग मिलती है। ADB is an official of United Nation observer भी है ये, जस्ट लाइक योर एनडीबी। तो आप जानना नहीं चाहेंगे यहाँ पे किसकी किसकी शेयर होल्डिंग है। देखिए यूनाइटेड स्टेट्स और जापान जो हैं दोनों largest proportion of share hold करते हैं। कितना? 15.571%, दोनों के बराबर हैं। 15.571% यूनाइटेड स्टेट और जापान के हैं। चाइना होल्ड 6.429% और इंडिया जो है वहाँ पे फोर्थ पोजीशन पे है। देखिए यहाँ भी इंडिया का अच्छा खासा पोजीशन है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया। तो आप क्या याद रखेंगे, जापान यूएसए फर्स्ट नंबर पे, चाइना थर्ड नंबर पे, इंडिया फोर्थ नंबर पे। बाकी का तो बता ही दिया। तो इसके साथ ही जो है बैंकिंग हो गई हमारी। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारा स्टॉकहोम कन्वेंशन जो है परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स पे। अब ये परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स का मतलब क्या? वही जो आपके फैट में एक्यूमुलेट होंगे, वाटर में कम सॉल्युबल होंगे, बायोमैग्निफिकेशन होगा, ऐसे डर्टी डोजेंस करके केमिकल्स होते हैं, गंदे 12 केमिकल होते हैं, उनके लिए बनाया गया था स्टॉकहोम, स्टॉकहोम कन्वेंशन है स्वीडन का, स्वीडन की जगह स्टॉकहोम। अब मैं स्टॉकहोम बोलूँ तो यहाँ से अब एक रोड सेफ्टी वाला आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा, वो स्टॉकहोम डिक्लेरेशन अलग चीज़ है। देखिए वो न्यूज़ भी 2020 की है, 19 फरवरी की। Nitin Gadkari reaffirms India's commitment to drastically reducing road accident by the year 2030। आपको पता है ना कि यूनाइटेड नेशन ने है जो है उसने गोल सेट किया है under UN decade of action of drastically reducing roads accident by year 2030। ये ईयर 2030 तक रोड एक्सीडेंट्स कम कर देने हैं ड्रास्टिकली, ये यूनाइटेड नेशन का कमिटमेंट है। इसके लिए 10 साल सेट किया, 2020 से 2030। उसी में third high level global conference हो रहा था रोड सेफ्टी पे, है ना, कि हम लोग गोल्स अचीव कर लेंगे 2030 तक। वो भी जो हो रहा था मीटिंग वो स्टॉकहोम में हो रहा था स्वीडन में, तो वहाँ से स्टॉकहोम डिक्लेरेशन निकला था। उससे आप स्टॉकहोम कन्वेंशन में कंफ्यूज मत होइएगा, बस इतना कहना चाह रहा हूँ। लेकिन ये तो स्टॉकहोम वाला डिक्लेरेशन जो था रोड सेफ्टी पे, वो थर्ड मीटिंग थी, तो पहली और दूसरी कब हुई थी? फर्स्ट डिक्लेरेशन जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी, जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी फर्स्ट डिक्लेरेशन वो हुई थी रशिया में 2009 में, और दूसरी वाली हुई थी ब्राज़ील के ब्राज़ीलिया में 2015 में। तो वहाँ से ब्राज़ीलिया डिक्लेरेशन निकला था। रशिया 2009, ब्राज़ील, अ, 2015 और 2020 में कहाँ? स्टॉकहोम डिक्लेरेशन। ये रोड सेफ्टी पे है, यूनाइटेड नेशन का इनिशिएटिव है। Now we are talking about persistent organic pollutants, Stockholm convention. अब Stockholm convention on persistent organic pollutants देखते हैं। ये एक इंटरनेशनल एनवायरमेंटल ट्रीटी है और याद रखिएगा अगर आप इसको साइन करते हैं, रेटिफाई करते हैं तो लीगली बाइंडिंग है। लीगली बाइंडिंग क्या होता है? ऐसा होगा क्या कि आप एक्शन ले लेंगे, जेल में डाल देंगे कंट्री को? नहीं, आपका मतलब कि रेगुलर इवैल्यूएशन होगा, मॉनिटरिंग की जाएगी कि आप फॉलो कर रहे कि नहीं कर रहे हो, उसके हिसाब से एक्शन लिया जाएगा अगर आप फॉलो नहीं कर रहे हो तो। ये ट्रीटी साइन की गई थी 2001 में और इफेक्टिव हुई थी 2004 में। यही करना है, रेस्ट्रिक्ट करना है प्रोडक्शन और यूज़ किसका? परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स का। परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स क्या होते हैं? चले आइए हमारे मटेरियल पे। ऐसे केमिकल सब्सटेंसेज जो आपके एनवायरनमेंट में लॉन्ग टाइम तक परसिस्ट करें, बायो अक्यूमुलेशन हो उनका फूड वेब में, है ना, बायो मैग्निफिकेशन हो, फैट में सॉल्यूबल हो या फैटी एसिड में सॉल्यूबल हो, वाटर में कम सॉल्यूबल हो। इनके जो रिस्क हैं एनवायरनमेंट के लिए तो हैं ही, ह्यूमन हेल्थ और एनवायरनमेंट और एनिमल के लिए भी हैं। इनसे कैंसर हो सकता है, न्यूरल सेल्स में डैमेज हो सकता है, बच्चों के जन्म लेने के टाइम पे जो है डिफेक्ट हो सकते हैं। पार्टीज देख रहे हैं आप इसके, इधर देखिए राइट स्क्रीन पे, बताइए इतने सारे पार्टीज हैं इसके, आपको एक बीच में दिख रहा है यूएसए नहीं है। ये भी एक तरह से यूनाइटेड नेशन का इनिशिएटिव है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम है जो यूएनईपी, उसने 1995 में 1995 में इसके लिए बात की थी, परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट के लिए कुछ करना चाहिए जो कि बायो एक्यूमुलेट होते हैं फूड वेब में, आगे जाके रिस्क पोज करते हैं एनवायरनमेंट और ह्यूमन हेल्थ और एनिमल हेल्थ को। फिर मीटिंग वगैरह हुई तो फाइनली जो है कन्वेंशन बना आपके स्टॉकहोम में 2001 में, फोर्स में आया 2004 में। तो क्यों? क्योंकि रेटिफिकेशन हो गई 128 पार्टीज़ की और 156 सिग्नेटरीज भी हो गए। 151 सिग्नेटरी थे, उसमें से 128 ने रेटिफाई भी कर दिया था, तो फोर्स में आ गई थी। उस टाइम पे क्या बोला कि जो डर्टी डोजन केमिकल है उसमें से 9 को तो हम लोग आउटलॉ कर देंगे, एकदम बैन कर देंगे, जो भी साइन करेगा रेटिफाई करेगा। बाकी जो मलेरिया के लिए आप डीडीटी यूज़ करते हो उसको लिमिट करेंगे। और ये जो डाइऑक्सिन और फ्यूरन्स हैं इनका प्रोडक्शन होगा, लेकिन इनएडवर्टेंट नहीं, हिसाब किताब लेके थोड़ा ध्यान से, किसका? डाइऑक्सिन और फ्यूरन का। तो डर्टी डोजन में से बा-, 9 केमिकल को बैन कर दिया उसी टाइम पे। डीडीटी को बोला मलेरिया, मलेरिया के लिए कम यूज़ करिए, और डाइऑक्सिन और फ्यूरन को बोला कि थोड़ा सोच समझ के यूज़ करिए। मैं थोड़ा यहाँ पे आपको केमिकल में जो इसके लिस्टेड सब्सटेंसेज हैं थोड़ा ऊपर से नीचे कर रहा हूँ, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या ना भी ले तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे केमिकल हैं, अब इसका नाम लेने की कोई ज़रूरत नहीं है।
अब कई जो है न्यू केमिकल्स भी प्रपोज किए गए हैं। तो इंडिया ने यहाँ पे एक बुद्धिमानी की, इंडिया ने एक आर्टिकल का यूज़ किया, उसमें बोला कि अगर कोई अमेंडमेंट आप कर दो तो सीधा, चूंकि हमने रेटिफाई कर दिया, कल को आपने अमेंडमेंट करके नया केमिकल डाल दिया, मान लीजिए हमारे कंट्री में यूज़ होने वाला कोई वो फर्टिलाइजर वगैरह है और हम यूज़ करना चाहते हैं, तो ऐसा नहीं होगा। अगर आप फर्दर अमेंडमेंट करते हो तो सीधे हम पे अप्लाई नहीं होगा जब तक कि हम उस लिस्ट को अलग से रेटिफाई ना करें। इसके लिए इंडिया ने उस कन्वेंशन का आर्टिकल नंबर 25 यूज़ किया है। अच्छा, इंडिया ने कब रेटिफाई किया था? इंडिया ने 2006 में रेटिफाई किया था और वहीं पे आर्टिकल 25 का क्लॉज नंबर 4 यूज़ किया था, जिसमें बोलते हैं कि एकदम बाय डिफ़ॉल्ट अप्लाई नहीं होगा अगर कोई अमेंडमेंट किया गया तो। तो इंडिया चाहे तो ऑप्ट आउट वाला सिस्टम यूज़ कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। और इंडिया को अगर करना है, वो केमिकल को भी फॉलो करना है, तो अलग से फिर रेटिफिकेशन उसके लिए सेपरेट करनी पड़ेगी। तो एक बार आप जानना नहीं चाहेंगे कि ये डर्टी डोजन कैटेगरी में क्या-क्या है। 12 डिस्टिंक्ट केमिकल्स को उन्होंने 3 कैटेगरी में बोल के, डाल के बोला कि वो डर्टी डोजन है। 8 तो पेस्टिसाइड्स हैं, 2 इंडस्ट्रियल केमिकल हैं और 2 जो हैं अनइंटेंडेड बाई प्रोडक्ट हैं जो इंडस्ट्रीज से निकलते हैं। ठीक है, by product of many industrial processes involving chlorine such as, बताता हूँ खैर चलिए। तो डर्टी डोजन में पहले क्या है, 8 पेस्टिसाइड्स हैं, aldrin, chlordane, DDT, dieldrin, endrin, heptachlor, mirex और टोक्साफिन। 2 इंडस्ट्रियल केमिकल्स हैं, पॉलीक्लोरिले, पॉलीक्लोरिनेटेड बाइफिनाइल पीसीबी और हेक्साक्लोरोबेंजीन। अब आप कोई पूछेगा याद क्या रखना है, एल्ड्रिन को याद रखिए, डीडीटी को याद रखिए, पीसीबी को याद रखिए, हेक्साक्लोरोबेंजीन को याद रखिए। डन। ये सारे कई सारे जो हैं, तो ये ऊपर वाले तो 8 तो पेस्टिसाइड ही हो गए यार। ऐसे 2 ऐसे हैं जो इंडस्ट्री के बाई प्रोडक्ट हैं, जैसे कि मान लीजिए कि वेस्ट का इंसिनरेशन कर रहे हैं, वेस्ट को जला रहे हैं, केमिकल या पेस्टिसाइड की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है तो वहाँ पे निकल रहा है, तो वो क्या है, पॉलीक्लोरिनेटेड डाइबेंजोपीडाइऑक्सिन एंड डाइबेंजोफ्यूरन्स। इनको ही हम लोग नॉर्मली में क्या बोलते हैं, डाइऑक्सिन और फ्यूरन बोलते हैं, जो कि पहले भी मैंने आपको मेंशन किया था। अब ये न्यूज़ में क्यों आया है? न्यूज़ में इसलिए आया है कि आपका जो कैबिनेट है, यूनियन कैबिनेट, उसने बोला है कि हम 7 केमिकल को यहाँ पे अलग से लिस्टेड जो है कि स्टॉकहोम कन्वेंशन में उसको हम लोग रेटिफाई कर रहे हैं, हम चलो मान रहे हैं 7 केमिकल्स। ये सारे 7 केमिकल्स हैं, आपको याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। थोड़ा एक आइडिया ले लीजिए कि किस तरह का नाम सुनने में लगता है। पेंटाक्लोरोबेंजीन, हेक्साब्रोमो साइक्लोडोडेकेन, ये सारी जो है अलग से याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, बट 7 केमिकल्स इंडिया ने क्यों ये किया? क्योंकि ये करने के बाद इंडिया को ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी से फंडिंग होने लगेगी। देख रहे हैं, the ratification process would enable India to access global environment facility funding financial resources in updating the national implementation plan. इसको इंप्लीमेंट करने के लिए जो है इस केमिकल को कैसे किया जाए कि हम सही से काम करें, तो उसके लिए जीईएफ फंडिंग देगा। अब जीईएफ की शुरुआत कैसे हुई थी, किस किस को फंडिंग देता है, ये मैंने pt365 के लेक्चर में पढ़ाया है। अब pt365 का मेरा एनवायरनमेंट पूरा करिए, उसमें बहुत कुछ है, अलग से नहीं बताऊंगा जीईएफ को। जीईएफ जो है रियो अर्थ समिट 1992 से ही बना था। इसको ज्वाइंटली 3 ऑर्गेनाइजेशन मैनेज करते हैं ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी को। एक तो United Nation Development Programme UNDP, दूसरा आपका यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, तो तीसरा कौन, वर्ल्ड बैंक। ये बस इसको फंडिंग नहीं देता, इसके टोटल पाँच कन्वेंशन को फंडिंग देता है भाई। एक तो फंडिंग देता है जीईएफ जो फंडिंग देता है, ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी जो फंडिंग देता है, एक तो परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट का स्टॉकहोम कन्वेंशन को, दूसरा यूएनएफ ट्रिपल सी को, यूएनएफ ट्रिपल सी पढ़ लीजिएगा, United Nation Framework Convention on Climate Change, इसके लिए pt365 का सिक्स्थ लेक्चर लेक्चर बस उसी पे डेडिकेटेड है। दो हो गए। तीसरा United Nation Convention on Biological Diversity, चौथा UNCCD United Nation Convention to Combat Desertification, और पांचवा जो मीनामाटा कन्वेंशन है मरकरी वाला, उसको भी ये फंडिंग देता है। इन पाँच कन्वेंशन को फंडिंग ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी से आती है। अब नेक्स्ट न्यूज़ यहाँ पे देख लीजिए, thehindu देख लीजिए, इंडिया डॉट कॉम देख लीजिए, कहीं भी। EPCA directs Delhi and other states to implement GRAP. What is that? Graded response action plan. जैसे ही दिल्ली में मैंने कल आपको बताया कि पॉल्यूशन बढ़ने लगा, तो उसके लिए ग्रेडेड रिस्पॉन्स है। मैंने आपको नेशनल एयर क्वालिटी स्टैंडर्ड या एयर क्वालिटी ये जो इंडेक्स बताया था, एयर क्वालिटी इंडेक्स में आपके कैटेगरीज हैं, उन कैटेगरीज में जैसे ही गिरावट होने लगे, पॉल्यूशन बढ़ने लगे दिल्ली में, तो एक ग्रेडेड रिस्पॉन्स लिया जाता है। अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से अलग अलग ग्रेडिंग है कि अब कंस्ट्रक्शन बंद कर देंगे, अब ये कर देंगे, अब वो कर देंगे। यही जो ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान है उसको इंप्लीमेंट करना, डायरेक्ट करना, ये काम है ईपीसीए का। अब ये ईपीसीए क्या है? एनवायरमेंट पॉल्यूशन, ब्रैकेट में रहेगा prevention and control authority, environment pollution prevention and control authority. ये एनवायरमेंट पॉल्यूशन कंट्रोल अथॉरिटी जो है ये कैसे बनी थी आपको पता है? दिल्ली में बहुत ज़्यादा एयर पॉल्यूशन हो गया था, तो सुप्रीम कोर्ट मैंडेटेड बॉडी है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि गवर्नमेंट प्लीज़ एक अलग से आप अथॉरिटी बनाओ जो आपके only and only national capital region NCR में एयर पॉल्यूशन और एनवायरमेंट के लिए देखें चीज़ें, एक्शन ले। तो एनवायरमेंट पॉल्यूशन कंट्रोल अथॉरिटी ऐसे बना था, इसको नोटिफाई किया गया था 1998 में ही। तो ये कैसी बॉडी है? ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, क्योंकि इसका जो नोटिफिकेशन आया था वो एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के थ्रू आया था। तो इस बात को याद रखिएगा। तो वहीं से हमारी न्यूज़ है, graded response action plan news में क्यों है? सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जो था डेटेड 2016 का, उसने बोला था कि दिल्ली में जब भी प्रॉब्लम आए तो आप ऐसा ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान लेकर आइए। तो उसी के लिए environment protection, environment pollution control authority जो है एनसीआर वाला, उसने ऑर्डर दिया है कि ठीक है हम ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान ला रहे हैं। क्यों? क्योंकि जैसे ही आपकी वो जो कैटेगरीज हैं एक्यूआई की पिछली बार पढ़ा दिया था, उसमें moderate and poor, very poor और सीवियर जैसी सिचुएशन आ जाए नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स वाली, तो ये एक्शन लेने पड़ते हैं। नई कैटेगरी भी ऐड की गई है इसमें रिस्पॉन्स में, सीवियर प्लस या जिसको कि इमरजेंसी भी बोलते हैं। तो कौन इंप्लीमेंट करेगा? देखिए एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन कौन, एनवायरनमेंट पॉल्यूशन, बार बार प्रोटेक्शन बोल देता हूँ क्योंकि environment pollution prevention and control authority वो करती है, लेकिन ये किसके अंदर है? Ministry of environment forest and climate change has notified for implementation of graded response action plan through implementation कौन करेगा? ये करेगा ईपीसीए, है ना। ऑर्डर कहाँ से आया है? Environment forest and climate change के मिनिस्ट्री से। तो किसके लिए करता है ये काम ईपीसीए? नेशनल कैपिटल रीजन के लिए। तो नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स का यूज़ करेगा और नेशनल कैपिटल रीजन में ये एक्शन लेगा। और नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स कौन देखता है? पहले भी बताया था, सीपीसीबी देखता है स्टेट बॉडीज़ के साथ मिलके।
ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान में करते क्या हैं, फाइट करते हैं पॉल्यूशन के अगेंस्ट। तो ये सारे जो है यहाँ पे चार्ट बना के दिया हुआ है, ये एक्सप्लेन करने की चीज़ नहीं है। अलग अलग स्टेज पे किया जाता है अलग अलग काम। जब मॉडरेट टू पुअर क्वालिटी का एयर होगा तो स्टेज वन करेंगे, अगर वेरी पुअर हो जाए तो स्टेज टू करेंगे, एयर एयर क्वालिटी के लिए बोल रहे हैं, ए क्यू आई देख लेंगे ना, उसके बाद ये एक्शन लेंगे। स्टेज थ्री जब सीवियरली सीवियरली पॉल्यूटेड एयर होगा और स्टेज फोर जब इमरजेंसी सिचुएशन हो जाएगी। तो अलग अलग चीज़ें करते हैं, है ना। अब देखिए जैसे कि स्टेज वन में मैकेनाइज स्वीपिंग शुरू कर देंगे, रोड की वॉशिंग शुरू कर देंगे वाटर से, फायर क्रैकर पे बैन कर देंगे, व्हीकल पे स्क्रूटनी करने लगेंगे पॉल्यूशन स्टैंडर्ड पे, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन अब इसको मैं यहाँ पे चाहूँगा आपसे कि मैं एक मिनट हटा देता हूँ यहाँ से चीज़ें, इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। आप चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं स्क्रीनशॉट मत लीजिए, नोट्स तो डाल ही रहा हूँ, वहाँ से देख लीजिएगा, एक्सप्लेन करने की चीज़ नहीं है। नोट्स तो मैं डाल ही रहा हूँ मेरे टेलीग्राम चैनल पर, तो वहाँ से देखिएगा। नेक्स्ट चीज़ पढ़ा देता हूँ, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, आप फिर से रिवाइज करा देता हूँ। ये न्यूज़ में थी, ये तो हमेशा ही न्यूज़ में रहती है। आपको पता ही है कि मुंबई में जो टेरर अटैक हुए थे, ताजमहल वाला आपको याद होगा, होटल ताज मतलब होटल ताज, ताजमहल नहीं, तो ट्वेंटी सिक्स इलेवन के टेरर अटैक हुए थे। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये सोचा कि स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसी शायद फाइट करने के लिए टेररिज्म से अकेले काबिल नहीं है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बना दिया नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। फिर धीरे धीरे ये फेडरलिज्म का टॉपिक आ गया, इसको धीरे धीरे इतने ज़्यादा पार दे दिया गया कि स्टेट गवर्नमेंट से तो कुछ पूछना ही नहीं पड़ता, सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट एक्शन लेती है। तो कई लोग बोलते हैं कि कई बार पॉलिटिकली मोटिवेटेड एक्शन है। अमेंडमेंट भी किया गया था, अमेंडमेंट का बहुत विरोध भी हुआ था अपोजिशन से। तो है क्या ये central counter terrorism law enforcement agency है, ये टेरर रिलेटेड क्राइम से डील करती है और स्टेट से इसको कुछ विदाउट स्पेशल परमिशन किए काम कर लेती है, है ना। अब इसको कब इस्टेब्लिश किया गया, तो वही 2008 में टेरर अटैक के बाद नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है एक्ट से आई थी, याद रखिए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एक्ट से आई थी 2008 के एक्ट से। जब आपका जैसे ही आपका 26/11 हुआ था तो उसके तुरंत बाद 31 दिसंबर 2008 को देखिए उसको पास किया गया था साल के अंत में। इसमें रिसेंटली बिल आया था अमेंडमेंट के लिए 2019 का, वो भी पास हो चुका है 17 जुलाई 2019 का। उसमें क्या है, उसको ज़्यादा पावर दिए गए। क्या है, NIA to probe terror attacks targeting Indian and Indian interest abroad. ठीक है, अब वो कैसे करेंगे नहीं करेंगे पता नहीं, लेकिन ऐसे इसको पावर दिए हैं। The amended legislation which aims to primarily empower the anti terror agencies, क्या करेंगे, एम्पावर करेंगे स्केड्यूल्ड ऑफेंसेज जैसे कि human trafficking, circulation of fake currency, इसको भी देखेगा, manufacture and sale of prohibited arms को भी देखेगा, साइबर टेररिज्म को भी देखेगा। तो इतनी ज़्यादा इसको पावर दे दी गई है कुछ और एरियाज में स्केड्यूल्ड क्राइम्स को देखने के लिए। बाकी थोड़ा वो फेडरलिज्म वाला तो प्रॉब्लम है ही, स्टेट खिलाफ है। Various special courts have been notified by the central government for of India for trial of the cases registered at various police station of NIA. तो एनआईए जब भी केस रजिस्टर करता तो उसको देखने के लिए अलग से कोर्ट भी स्पेशल कोर्ट बनवा देते हैं। उसका सेक्शन 111 एंड 22 में ऐसा मेंशनड है। Any question as to the jurisdiction of this courts is decided by the central government. Central government बोलेगी कि ये इसका जुरिस्डिक्शन स्टेट में आएगा कि हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट में आएगा, सीधा सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर। उसमें जो जज होते हैं, दैट जज is also appointed by the central government but on the recommendation of chief justice of high court with jurisdiction in that region. ठीक है, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को कंसल्ट करते हैं।
Anyway, Supreme Court of India को क्या पावर है? To transfer the cases from one special court to another special court within और outside the state if the same is in the interest of the justice in light of the prevailing circumstances in any particular state. चलिए, सुप्रीम कोर्ट की इतनी पावर है कि स्पेशल कोर्ट से एक दूसरे स्पेशल कोर्ट में आपस में वो ट्रांसफर कर सकती है केसेस को। The N I A special courts are empowered with all powers of the court of the session. Session court का जो पावर होता है सारे हैं under criminal procedure in criminal, criminal procedure code 1973 for trial of any offences. तो सारे जितने सेशंस कोर्ट के पावर होते हैं क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में 1973 में, उतना उनके पास पावर है। नेक्स्ट चीज़ जो न्यूज़ में आई है वो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है। क्यों न्यूज़ में आई है? क्योंकि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को नोबेल पीस प्राइज़ दिया गया है 2020 का, ताकि इन्होंने लोगों को क्योंकि फूड प्रोवाइड किया है, असिस्टेंस प्रोवाइड किया है जहाँ पे कन्फ्लिक्ट हो रहे हैं उन एरियाज में। ये वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है कहाँ, आपको जानने की जरूरत है। यूनाइटेड नेशन का ही पार्ट है, यूनाइटेड नेशन का फूड असिस्टेंस ब्रांच है and the world's largest humanitarian organisation solely focused on hunger and food security. बना था 1961 में, हेडक्वार्टर है रोम में, ऑफिसेज हैं 80 कंट्रीज में, है ना। और डेटा को देखें तो ये जो है काफ़ी ज़्यादा 91.4 मिलियन लोगों को फूड प्रोवाइड करते हैं इन 83 कंट्रीज ईच ईयर। और कितना कितना पहुंच चुके हैं, कितने लोगों को फूड दे रहे हैं, कितने कन्फ्लिक्ट जोन में, आपको ये जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये जानिए कि in addition to emergency food aid और क्या करते हैं, रिलीफ और रिहेबिलिटेशन में भी मदद देता है, डेवलपमेंटल एड देता है, मदद देता है पैसों से, स्पेशल ऑपरेशंस करता है जैसे कि food, making food systems more resilient against climate change, है ना। वो भी देखेगा कि लोगों की फूड सिक्योरिटी मेंटेन रहे क्लाइमेट चेंज के हिसाब से। पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी में भी, ये क्लाइमेट चेंज और पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी से ही तो लोगों का खाना जा रहा है, बर्बाद हो रहा है, खराब हो रहा है, तो उस चीज़ को भी देखना पड़ेगा। ये है क्या? It is an executive member of United Nation Development Group. United Nation Development Group है ये, यूएनडीपी नहीं है। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट ग्रुप में वो सारे ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशन के जिनका कहीं ना कहीं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो 17 होते हैं उनके अचीवमेंट में पार्टिसिपेशन है। समझ गए? United Nation Development Group United Nation के डिफरेंट एजेंसीज का एक तरह का फोरम है। वो एजेंसी जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अचीवमेंट में कहीं ना कहीं लगी हुई हैं। तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम भी उस फोरम का मेंबर है, क्योंकि ये भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का जो गोल नंबर 2 है, जो कि जीरो हंगर है, उसको अचीव करने में लगा हुआ है। एक बड़ी स्पेसिस न्यूज में आई है, ये आपका जो है लास्ट टॉपिक है। अबोरतेलफूसा नामा नाम दफा दफानेसिस, अबोरतेलफूसा नाम दफाएंसिस। नाम दफा आपने, मैंने आपको बताया था ना, नाम दफा कहाँ पे है बताइए? नाम दफा नेशनल पार्क कहाँ पे है? अरे अरुणाचल प्रदेश के लिए मैंने आपको बताया था ना, माओ तुम यहाँ से दफा हो जाओ। Mao is for Mouling national park, Dapha is for Namdapha national park. Namdapha forest है, बड़े प्रिस्टीन फॉरेस्ट है, वहाँ पे ये एक स्पेसीज है, क्या नाम है? अबोर, अबोरटेलफूसा नाम दफाएंसिस। अब ये क्या देख रहे, खतरनाक कीड़ा, क्रैब है, क्रैब खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। The latest among the species named after Arunachal Pradesh pristine forest is, forest का नाम नामदफेंसिस, उसी के नाम पे है। एक इन्वर्टिब्रेट, वो वर्टिब्रेट नहीं है, है ना। ये छोटे छोटे स्मॉल स्ट्रीम में पाया जाता है नामदफा टाइगर रिजर्व में, ठीक है। नाम ये दिया हुआ है, मुझसे प्रोनाउंस नहीं हो रहा है, वेरी सॉरी। एक स्मॉल फ्रेश वाटर क्रैब है, क्रैब का स्पेसीज है। और ये इसका एक समझे कि ट्रिब्यूट बस नामदफा के लिए नहीं है। द नामदफा क्या है? The largest protected area in the eastern Himalayan biodiversity hotspot. मैंने आपको बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट पढ़ाए हुए हैं अलग से, प्लीज़ उन लेक्चर को रेफर कर लीजिए मेरे एनवायरनमेंट के प्लेलिस्ट में। तो वहाँ पे ही सबसे बड़ा, सबसे तो ये ज़रूरी है कि लार्जेस्ट प्रोटेक्टेड एरिया है ईस्टर्न हिमालयन बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट में क्या, नामदफा। उस नामदफा को ट्रिब्यूट देने के लिए हमने इस स्पेसीज की नेमिंग कर दी है नामदफेंसिस। करेंगे नहीं, अरुणाचल प्रदेश की ऑफिशियल लैंग्वेज है English. Namdapha named a national park कब बना था? 1983 में। रिच बायोडाइवर्सिटी है, ऑब्वियसली बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट में है तो बायोडाइवर्सिटी तो रहेगी। क्या मिलेगा आपको वहाँ पे? देखिए फोर लार्ज कैट्स मिलेंगे। ये बहुत कम लोकेशन होती है जहाँ पे आपको फोर लार्ज कैट्स मिलती हैं। टाइगर मिलेगा? हाँ। स्नो लेपर्ड मिलेगा? यस। क्लाउडेड लेपर्ड मिलेगा? यस। और लेपर्ड मिलेगा? यस। तो इस तरह के चार फोर जो हैं आपके लार्ज कैट मिलेंगे यहाँ पे नामदफा में। नामदफा फेमस हो गया। चलिए माँ तुम यहाँ से दफा हो जाओ। इसी के साथ आप मुझे भी बोलिए कि अभिनव तुम भी यहाँ से दफा हो जाओ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरे को सहने के लिए। अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे लिंक दी हुई है, कृपया उस लिंक पे जाएं और वहाँ से डाउनलोड कर लें। अदरवाइज मैं यहाँ पे एक बार टाइप कर दे रहा हूँ, टेलीग्राम पे सर्च करिएगा, ये सर्च करिएगा अभिनव सिंह ऑफिशियल, ठीक है, A B H I N A W Abhinav Singh official, और वहाँ से ही जाके ये पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सहने के लिए। तो अब मैं यहाँ से दफा हो जाता हूँ। Tata bye bye.